आप देख रहे है एन आई यू न्यूज इंडिया अपडेट पिछले दो दिन से उदम सिंग नगर कोहरे की चपेट में था जिससे जनपद वासियों को ठंड का प्रकोब छेलना पड़ रहा था लोग आग जलाकर अपनी ठंड को दूर कर रहे थे तब इस बीच बारिश के होने से मौसम ने करवट बदल ली हो रही बारिश से कोहरे से तो निजात मिली लेकिन बारिश किसानों की फसल के लिए लापकारी साबित हो रही है जहां किसानों के लिए क्रिशिबिल एक गले की फास बना हुआ है और किसान आंदोलन में अपने घरों से बेगर हैं उसी बीच भगवान की महरबानी से उनके चेहरे पर थोड़ी मुस्कराट आई गई है जबकि यदि ज्यादा बारिश हुई तब मटर और अलू की फसल नश्ट भी हो सकती है जो कि किसानों के लिए एक चिंता का विशे बना हुआ है किसान विपिन कामबोज की माने तब ये बारिश किसानों के फाइदे की है इस बारिश से किसानों की गेहों की फसल को सबसे जादा फाइदा होगा किसान नूर हसन की माने तब ये बारिश किसानों के लिए वर्दान है क्योंकि गेहूं के लिए ये बारिश अमरीद के समान है इस बारिश से गेहूं के पैदावार बढ़ेगी और बारिश से कोरे से निजात मिलेगी और गहूं की फसल के लिए ये समझ लो अमरीद बरस रहा है और इस बारिश से गहूं के अंदर दुगनी पैदावार होने की समावना होगी और बहुत ही किसान को फाइदा पोचेगा जिससे की खाद और दवाईयां भी कम लगाने पड़ेंगी और इससे कोरे की समावना भी बहुत कम होगी पारिस होती है तो पहाडों पर बरफ पड़ती है उसके कारण ये हमारे रवी की फशल है रवी की फशल को भूँत फाइदा होता है जितनी ज़्यादा ठंड होगी गहूं हमारा उतना ज़्यादा अच्छा होगा ये बहुत अच्छी बारिस कहलाई जाएगी और बहुत अच्छी पैदावार में बहुत बढ़ोतरी करेगी एक किसानों को विचारों को आज की महंगाई में डीजल बहुत महंगा हो रहा है जिससे कि वो कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके पास मोटर नहीं है तो वो किस सिचाई से नहर के जाएगा द्वारा इंजन से पानी लगाते हैं वो उनको एक पानी पूरा उनको फहुत फायदा होगा जो 25-25 लेटर दीजल चला देते हैं लेकिने उनको बहुत अच्छा फायदा होगा और ये बारिस में कवे मजदूरी बचेगी बारिस एक तरह भगवान ने उनको पहला पानी अच्छा दे दिया NIU के लिए उत्राखंड से अजर मली की रिपोर्ट